जय हिंद, वंदे मातरम साथियों, हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे rajasthan gk महत्वपूर्ण क्वेश्चनों के बारे में। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से प्रोफेसर बीसी मिश्रा के वर्गीकरण का भाग नहीं है। नहर क्षेत्र, पूर्वी औद्योगिक क्षेत्र, दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश और चंबल बीहड़ क्षेत्र। राइट ऑप्शन होगा दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश, सी ऑप्शन। अगला प्रश्न है, राजस्थान के उच्चावच के निर्माण हेतु कौन सी क्रिया उत्तरदायी नहीं है? अपक्षरण, अनाच्छादन, निक्षेपण और विभेदन। राइट ऑप्शन होगा विभेदन, डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, पश्चिमी राजस्थान में मरुस्थलीकरण के लिए सर्वाधिक उत्तरदायी बालू का स्तूप है। पैराबोलिक, रेखीय और नेटवर्क और बरखान। राइट ऑप्शन होगा बरखान, डी ऑप्शन। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से थार के मरुस्थल के संबंध में सत्य कथन है। थार का मरुस्थल की उत्पत्ति थार सागर से हुई। थार का मरुस्थल ग्रेट पोलियो आर्कटिक अफ्रीका मरुस्थल का भाग है। थार का मरुस्थल जैविक विविधता की दृष्टि से समृद्ध मरुस्थल है। थार का मरुस्थल का न्यूनतम विस्तार पंजाब में है। राइट ऑप्शन होगा थार का मरुस्थल का विस्तार न्यूनतम पंजाब में है। डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से जुरासिक कालीन प्राकृतिक वनस्पति के अवशेष कहाँ से प्राप्त हुए हैं? रामगढ़, कुलधरा, आकलगांव और चांदन। राइट ऑप्शन होगा आकलगांव, सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से दिल्ली शैल समूह का भाग नहीं है। रामगढ़, कुलधरा, आकलगांव और चांदन। राइट ऑप्शन होगा चांदन, डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे योजना प्रदेश की संज्ञा दी गई है? पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश, अरावली पर्वतीय प्रदेश, पूर्वी मैदानी प्रदेश और दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश। राइट ऑप्शन होगा अरावली पर्वतीय प्रदेश, बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से हाडौती के पठार के संबंध में सत्य कथन है। हाडौती के पठार दक्कन ट्रैप का भाग है। हाडौती के पठार की उत्पत्ति ज्वालामुखी के छिद्र उद्धार का परिणाम है। हाडौती के पठार में बेसाल्ट चट्टानों की प्रधानता है। हाडौती के पठार में मेन बाउंड्री फॉल्ट स्थित है।
सही कूट का चयन करें। एक और चार, एक तीन, एक तीन, चार, एक दो, तीन और चार। राइट ऑप्शन होगा एक और तीन। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से बनास बेसिन का उत्तर पूर्वी भाग में भाग को संज्ञा दी गई है। रोही का मैदान, मालपुरा करौली का मैदान, पीटमाड़ का मैदान और खैर खैराड़ का प्रदेश। राइट ऑप्शन होगा मालपुरा करौली का मैदान। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है कथन, पूर्वी मैदानी प्रदेश जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से समृद्ध प्रदेश है। कारण है पूर्वी मैदानी प्रदेश में विस्तरण कृषि की प्रधानता है। सही कूट का चयन करें। ए तथा आर दोनों सही है, आर ए की व्याख्या करता है। आ ए तथा आर दोनों सही है, आर ए की व्याख्या नहीं करता है। ए सही है, आर गलत है। ए तथा आर दोनों गलत हैं। राइट ऑप्शन होगा ए सही है, आर गलत है। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से असुमेलित युग्म को पहचानिए। मानदेरा का पठार, चित्तौड़गढ़, मेवल, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़, भाकर पूर्वी, सिरोही ऊपरमाल, भीलवाड़ा और चित्तौड़गढ़। राइट ऑप्शन होगा मेवल, बांसवाड़ा और प्रतापगढ़। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा मारवाड़ को मेवाड़ से नहीं जोड़ता है? देसूरी दर्रा, सोमेश्वर दर्रा, पगलिया नाल और केवड़ा की नाल। राइट ऑप्शन होगा केवड़ा की नाल। डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से राजस्थान का सबसे बड़ा रण क्षेत्र का विस्तार है। जैसलमेर, नागौर, बीकानेर और बाड़मेर। राइट ऑप्शन होगा बाड़मेर। डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से पूर्व पश्चिम गलियारे से यात्रा करने पर कौन सा दर्रा पार करना पड़ता है? चीरवा घाट, देश देवारी दर्रा, बरदर्रा और कामली दर्रा। राइट ऑप्शन होगा देवारी दर्रा। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? लसाड़िया अपर्दित संरचना, मगरा अवशिष्ट संरचना, गिरवा तस्तरीनुमा संरचना, देशहरो शुष्क पठारी संरचना। राइट ऑप्शन होगा देश हरो शुष्क पठारी संरचना। डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से धूसर सिरोजम मृदा के विस्तार वाले जिलों का सही युग्म है। अलवर, भरतपुर, करौली और सवाई माधोपुर, पाली, नागौर, अजमेर और जयपुर, जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर और बीकानेर, कोटा, बूंदी, बारा और झालावाड़। राइट ऑप्शन होगा पाली, नागौर, अजमेर और जयपुर। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से राजस्थान में सर्वाधिक विस्तृत मृदा का सही युग्म है। Alfisol, vertisol, inceptisol, alfisol, aridisol, एडिसोल, vertisol और इनेप्टिसोल। राइट ऑप्शन होगा एरिडिसोल और एंटीसोल। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, मृदा का जैविक तत्व भौतिक एवं रासायनिक संरचना का खो देना है, जिससे मृदा की उर्वरकता शक्ति में कम आना कहलाता है। क्षारीय की समस्या, सेम की समस्या, भू अवकरण की समस्या, खरपतवार की समस्या। राइट ऑप्शन होगा भू अवक्रमण की समस्या। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, राजस्थान की किस मृदा में कार्बनिक तत्वों की प्रधानता पाई जाती है? मध्यकालीन मृदा, लाल मृदा, रेतीली बलुई मृदा और जलोढ़ मृदा। राइट ऑप्शन होगा लाल मृदा। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से आर्द्र जलवायु में किस प्रकार की मृदा का विस्तार है? एरिडिसोल, एल्फिसोल, इनेस्टिसोल और वर्टिसोल। राइट ऑप्शन होगा एल्फिसोल। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस मृदा में जल धारण क्षमता सर्वाधिक होती है? लेटेराइट मृदा, पीट मृदा, जलोढ़ मृदा और काली मृदा। राइट ऑप्शन होगा काली मृदा। डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश एरिडिसोल, पूर्वी मैदानी प्रदेश एंटीसोल, अरावली पर्वतीय प्रदेश इंसेप्टिसोल और दक्षिणी पूर्वी पठारी प्रदेश वर्टिसोल। राइट ऑप्शन होगा पूर्वी मैदानी प्रदेश एंटीसोल। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, अंतरराष्ट्रीय स्तर पर निम्नलिखित में से किस मृदा को उष्णकटिबंधीय चर्मोनोज मृदा कहा जाता है? काप मृदा, रेंगुन मृदा, पर्वतीय लेटराइट मृदा और लवणीय मृदा। राइट ऑप्शन होगा रेंगून मृदा। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस मृदा में लौह तथा एल्यूमिनियम तत्वों की प्रधानता होती है? जलोढ़ मृदा, लाल मृदा, काली मृदा और लाल पीली मृदा। राइट ऑप्शन होगा काली मृदा। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मृदा संरक्षण का उपाय नहीं है। मेड़बंदी, समुच्चय कृषि, नियंत्रण, पशुचारण और जल प्लावन। राइट ऑप्शन होगा जल प्लावन। सी ऑप्शन, डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से पश्चिमी शुष्क मैदान की पूर्वी सीमा का निर्धारण करने वाली सम वर्षा रेखा है। सौ एम एम, दो सौ पचास एम एम, पाँच सौ एम एम और एक हज़ार एम एम। राइट ऑप्शन होगा पाँच सौ एम एम। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, राजस्थान में ग्रीष्म ऋतु में पवन की दिशा होती है। समुद्र से स्थल, स्थान से समुद्र, स्थल से स्थल और समुद्र से समुद्र। राइट ऑप्शन होगा समुद्र से और स्थल। ए ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, राजस्थान में मानसून का सर्वाधिक ठहराव वाला स्थान है। जैसलमेर, झालावाड़, माउंट आबू और चूरू। राइट ऑप्शन होगा माउंट आबू। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से असुमेलित युग्म की पहचान कीजिए। मावठ चक्रवर्ती वर्षा, भभूला मानसून की वर्षा और पुरवैया मानसून पवने और लू स्थायी पवने। राइट ऑप्शन होगा भभूलिया यानी मानसून पूर्व की वर्षा। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश में अरब सागरीय मानसून पूर्व से वर्षा नहीं होने का उत्तरदायी कारण नहीं है। अरावली की दिक स्थिति, महाद्वीपीयता, अरावली की वरिष्ठ छाया प्रदेश और उपयुक्त में से कोई नहीं। राइट ऑप्शन होगा अरावली वृष्टि छाया प्रदेश। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, कोपेन के जलवायु वर्गीकरण के अनुसार सवाना तुल्य वनस्पति का प्रतिनिधित्व करता है। B W H W, B S H W, C W और जी ए डब्ल्यू। राइट ऑप्शन होगा ए डब्ल्यू। डी ऑप्शन को लॉक करेंगे।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से राजस्थान की जलवायु की विशेषता नहीं है। शुष्क एवं अर्धशुष्क आर्द्र जलवायु, शीत ऋतु में मानसून वर्षा, अधिकांश वर्षा दक्षिण पश्चिम मानसून से, उच्च दैनिक एवं वार्षिक तापांतर। राइट ऑप्शन होगा शीत ऋतु में वर, मानसून वर्षा। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, राजस्थान में सर्वाधिक सूर्यताप वाला जिला कौन सा है? श्री गंगानगर, बांसवाड़ा, जोधपुर और चूरू। राइट ऑप्शन होगा बांसवाड़ा। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, राजस्थान का उपआर्द्र जलवायु क्षेत्र है। पूर्वी मैदानी भाग, अरावली पर्वतीय भाग, लूनी बेसिन और दक्षिणी पूर्वी पठार। राइट ऑप्शन होगा अरावली पर्वतीय भाग। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, राजस्थान में अर्धशुष्क जलवायु प्रदेश किस प्रकार की वनस्पति पाई जाती है? मरु विविध, पतझड़, सवाना तुल्य वनस्पति, स्टेपी तुल्य वनस्पति। राइट ऑप्शन होगा स्टेपी तुल्य वनस्पति। डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, स्टेपी प्रकार के वनस्पति पाई जाती है। A W, B S H W, B W H W, E W और जी। राइट ऑप्शन होगा B S H W. B option को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, थार के मरुस्थल में रात्रि का तापमान गर्मियों में अचानक गिर जाता है। निम्न कथनों पर विचार कीजिए। वातावरण की स्वच्छता, स्वच्छ आकाश, मिट्टी की बलुई प्रकृति एवं वनस्पति का अभाव, थार के मरुस्थल में कम जन घनत्व होना। ए व बी, एक व दो सही, एक दो तीन व चार सही, एक व दो गलत, एक दो और तीन सही। राइट ऑप्शन होगा एक दो तीन सही, यानी हम डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से केवलादेव तथा रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान किस जलवायु प्रदेश में स्थित है? अर्धशुष्क जलवायु प्रदेश, उप आर्द्र जलवायु प्रदेश, आर्द्र जलवायु प्रदेश, अति आर्द्र जलवायु प्रदेश। राइट ऑप्शन होगा आर्द्र जलवायु प्रदेश। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से जल संभर का उदाहरण माना जाता है। लसोड़िया का पठार, निशा का पठार, ऊपरमाल का पठार, भोराट का पठार। राइट ऑप्शन होगा भोराट का पठार। डी ऑप्शन को लॉक करेंगे।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से राजस्थान का सबसे बड़ा अपवाह तंत्र कौन सा है? बंगाल की खाड़ी नदी तंत्र, आंतरिक प्रवाह तंत्र, अरब सागर नदी तंत्र, उपयुक्त में से कोई नहीं। राइट ऑप्शन होगा आंतरिक प्रवाह तंत्र। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से चंबल नदी की सहायक नदियों का सही युग्म है। बनास, बेड़च, मेनाल, पार्वती, काली सिंध, आहू, बामनी, कुलाल और बनास, बनास, चंबल और सीप। राइट ऑप्शन होगा बामनी, कुराल और बनास। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मुख्य नदियों का सहायक नदियों का सहायक युग्म नहीं है। चंबल, लूनी, सागी, माही, मोरेल, साबरमती, हाथमाती। राइट ऑप्शन होगा माही, मोरेल। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से टोंक जिले में स्थित त्रिवेणी संगम का सही युग्म है। माही, सोम, जाखम, बनास, बेड़च, मेनाल, बनास, खारी, डाई और बनास, चंबल, सीप। राइट ऑप्शन होगा बनास, खारी और डाई। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से लूनी नदी में मिलने वाली सहायक नदियों के उद्गम से समाप्ति तक का सही क्रम है। बांडी, जोजरी, जवाई, मीठड़ी, सुकड़ी और जोजरी, लीननी, जोजरी और बांडी, जवाई, सागी और खारी। राइट ऑप्शन होगा बांडी, जोजरी और जवाई। ए ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से आंतरिक प्रवाह तंत्र की नदियों का सही युग्म नहीं है। घग्गर, साबी, काकने, रूपनगढ़, सागरमती और रूपारेल, कांतली, रूपालेर, रूपनगढ़, दुसुती, मसूरदी और वरहा। राइट ऑप्शन होगा रूपनगढ़, सागरमती और रूपारेल। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी का प्रवाह क्षेत्र केवल राजस्थान में है? घग्गर नदी, माही नदी, लूनी नदी और बनास नदी। राइट ऑप्शन होगा बनास नदी। डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से राजस्थान की सबसे बड़ी प्रदूषित नदी कौन सी है? लूनी नदी, बांडी नदी, जवाई नदी और सागी नदी। राइट ऑप्शन होगा बांडी नदी। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस नदी के किनारे प्राचीनतम पशुपालन के अवशेष मिले हैं? कांतली नदी, रूपारेल नदी, कोठारी नदी और घग्गर नदी। राइट ऑप्शन होगा कोठारी नदी। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से हकरा का संबंध है? कांतली नदी से, लूनी नदी, घग्गर नदी से और बनास नदी से। राइट ऑप्शन होगा घग्गर नदी से। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से तीन राज्यों में प्रवाहित होने वाली नदियों का सही युग्म है। लूनी नदी, बाणगंगा नदी, साबरमती नदी और पश्चिमी बनास नदी, चंबल नदी, माही नदी, बनास नदी और अनार नदी। राइट ऑप्शन होगा चंबल नदी और माही नदी। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस झील के किनारे कपिल मुनि की तपोस्थली है? सिलीसेढ़ झील, फतेह सागर झील, कोलायत झील और पिछोला झील। राइट ऑप्शन होगा कोलायत झील। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे कृषि झील के नाम से भी जाना जाता है? राजसमंद झील, आनासागर झील, जयसमंद झील और बालसमंद झील। राइट ऑप्शन होगा जयसमंद झील। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्रेटर का उदाहरण माना जाता है? सांभर झील, पुष्कर झील, दुसारी झील और गजनेर झील। राइट ऑप्शन होगा दुगारी झील। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? डेगाना नागौर, रेवास सीकर, कोछोर चूरू और काबोद जैसलमेर। राइट ऑप्शन होगा कोछोर चूरू। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस देश के सहयोग से पुष्कर गैप परियोजना का संचालन किया गया? संयुक्त राज्य अमेरिका, जर्मनी, कनाडा और फ्रांस। राइट ऑप्शन होगा कनाडा। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी झील स्वर्णिम चतुर्भुज के अंतर्गत सम्मिलित है? मोती झील, सिलीसेढ़ झील, गजनेर झील और पुष्कर झील। राइट ऑप्शन होगा सिलीसेढ़ झील। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किसे जलीय जीवों की बस्ती की संज्ञा दी गई है? पिछोला झील, जयसमंद झील, ताल छापर झील और नवलखा झील। राइट ऑप्शन होगा जयसमंद झील। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मेवाड़ रियासत की शिकारगाह के रूप में स्थापित झील कौन सी है? जयसमंद झील, फतेह सागर झील, उदय सागर झील और पिछोला झील। राइट ऑप्शन होगा उदय सागर झील। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, राजीव गांधी सिद्धमुख नोहर परियोजना के लाभान्वित जिले का सही युग्म है। श्री गंगानगर हनुमानगढ़, हनुमानगढ़ चूरू, श्री गंगानगर बीकानेर हनुमानगढ़ और बीकानेर। राइट ऑप्शन होगा हनुमानगढ़ और चूरू। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, भीखा भाई सागवाड़ा परियोजना का संबंध वाले जिले का चयन कर सही बताइए। उदयपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा और राम प्रतापगढ़। कूट है केवल दो व तीन, केवल एक व दो, केवल दो, केवल दो, तीन और चार। राइट ऑप्शन होगा केवल दो। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से चूलीदेह परियोजना का संबंध है सवाई माधोपुर, धौलपुर, करौली और भरतपुर। राइट ऑप्शन होगा करौली। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, स्वत जलधारा योजना में केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार का वित्तीय योगदान है। पिचहत्तर अनुपात पच्चीस, नब्बे अनुपात दस, पिचासी अनुपात पंद्रह, पैंसठ अनुपात पैंतीस। राइट ऑप्शन होगा नब्बे अनुपात दस। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, किस परियोजना का संबंध सामने दर्शाए गए जिलों में से नहीं है? छापी सिंचाई परियोजना बारह, इसारदा सिंचाई परियोजना सवाई माधोपुर, औरई सिंचाई परियोजना चित्तौड़गढ़, पश्चिमी बनास परियोजना सिरोही। राइट ऑप्शन होगा छापी सिंचाई परियोजना बारह यानी ए ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, इंदिरा गांधी नहर की नौ शाखाओं में से प्रथम तथा एकमात्र ऐसी शाखा जो नहर के बाईं ओर से निकलती है। सागरमल गोपा, शहीद वीरवल, रावतसर और धारणवाला। राइट ऑप्शन होगा रावतसर। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, वीर तेजाजी जलो उत्थान योजना से लाभान्वित जिले जिलों के युग्म का चयन कर सही कूट का चयन करें। बीकानेर, नागौर, श्री गंगानगर और हनुमानगढ़। कूट है केवल एक, केवल एक व दो, केवल एक व तीन, केवल एक व चार। राइट ऑप्शन होगा केवल एक, ए ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस लिफ्ट नहर परियोजना का संबंध बीकानेर से नहीं है? चौधरी कुंभाराम लिफ्ट नहर, गुरु जम्बेश्वर लिफ्ट नहर, जयनारायण व्यास लिफ्ट नहर, कंवर सेन लिफ्ट नहर। राइट ऑप्शन होगा जयनारायण लिफ्ट नहर। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, ईसरदा परियोजना के संबंध में सत्य कथन का चयन कीजिए। ईसरदा परियोजना राजस्थान की प्रमुख बहुउद्देशीय परियोजना है। यह परियोजना व्यास नदी पर सवाई माधोपुर में है। इस परियोजना का उद्देश्य जयपुर एवं टोंक जिलों में सीमावर्ती गांव पेयजल की सुविधा उपलब्ध करवाना है। कूट है केवल एक व दो सही, केवल एक व तीन, केवल एक व तीन, एक दो व तीन। राइट ऑप्शन होगा केवल एक, केवल दो व तीन। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, इंदिरा गांधी नहर परियोजना की उपशाखा नहीं है। लीलवा, दीगा, बाबा रामदेव, सागरमल, गोपा। राइट ऑप्शन होगा सागरमल गोपा। डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, वनों के विकास के लिए भारतीय इतिहास में प्रथम वन नीति की घोषणा कब की गई? उन्नीस सौ, अठारह सौ चौवन, अठारह सौ चौरानवे, अठारह सौ, उन्नीस सौ सत्ताईस, उन्नीस सौ दस। राइट ऑप्शन होगा उन्नीस सौ दस। डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, राजस्थान में वनों के संरक्षण हेतु सर्वप्रथम कानून किस रियासत द्वारा बनाया गया? अलवर रियासत, जोधपुर रियासत, बीकानेर रियासत और जयपुर रियासत। राइट ऑप्शन होगा अलवर रियासत। ए ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, प्रथम राष्ट्रीय वन नीति वर्ष उन्नीस सौ बावन के अनुसार राजस्थान में कितने प्रतिशत वन क्षेत्र में अनिवार्य है? बीस प्रतिशत, पच्चीस प्रतिशत, तैंतीस प्रतिशत और पैंसठ प्रतिशत। राइट ऑप्शन होगा तैंतीस प्रतिशत। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, सूची फर्स्ट को सूची सेकंड से सुमेलित कीजिए। सूची फर्स्ट और सूची सेकंड। तेंदू, जंगल की आग, खेर, कत्था और महुआ, बीड़ी और पलास यानी मोकड़ी। कूट है एक, दो, तीन और चार, तीन, दो, चार और एक, चार, तीन, दो, एक, तीन, दो, एक, चार। राइट ऑप्शन होगा तीन दो चार एक, बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, भारतीय वन नीति के अनुसार अरावली प्रदेश तथा मैदानी प्रदेश में कितने प्रतिशत वन आच वना आचित होने चाहिए? तैतीस से पच्चीस प्रतिशत, तैतीस से बीस प्रतिशत, पैंसठ से पच्चीस प्रतिशत और पच्चीस से पैंसठ प्रतिशत। राइट ऑप्शन होगा पैंसठ से पच्चीस प्रतिशत। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, वर्तमान में वन एवं वन्य जीव विषय किस सूची का भाग है? संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची और इनमें से कोई नहीं। राइट ऑप्शन होगा समवर्ती सूची। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, राजस्थान में प्रशासनिक दृष्टि से अभिलेख अभिलेखित वन क्षेत्र कितना है? बारह हजार चार सौ पचहत्तर वर्ग किमी, अठारह हजार दो सौ सत्रह वर्ग किमी, दो हजार पैंतालीस वर्ग किमी, बत्तीस हजार सात सौ सैंतीस वर्ग किमी। राइट ऑप्शन होगा बत्तीस हजार सात सौ सैंतीस वर्ग किमी। डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, राजस्थान में सबसे कम भौगोलिक वन्य है? अत्यंत साधन वन, सामान्य सघन वन, खुले वन और अवर्गीकृत वन। राइट ऑप्शन होगा अत्यंत सघन वन। ए ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित को सुमेलित करो, सूची फर्स्ट और सूची सेकंड। वृक्ष आवरण क्षेत्र छः पॉइंट पच्चीस, झाड़ी क्षेत्र तीन पॉइंट सत्तावन, खुले वन दो पॉइंट छत्तीस, अवर्गीकृत वन एक पॉइंट उनतालीस। कूट है एक दो तीन और चार, चार तीन दो एक, तीन चार चार दो और एक, दो चार एक और तीन। राइट ऑप्शन होगा एक तीन चार दो एक, यानी हम बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, राजस्थान में वन स्थिरता वाले जिले कौन कौन से हैं? उदयपुर, प्रतापगढ़, झालावाड़, बाड़मेर, जैसलमेर, डूंगरपुर, दौसा, करौली, धौलपुर, उदयपुर, प्रतापगढ़ और सिरोही। राइट ऑप्शन होगा दौसा, करौली और धौलपुर। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे।
अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से सम्मिलित युग कौन सा नहीं है? अलवर, सांभर, जयपुर चीतल, धौलपुर शाहीन और बूंदी सुखरबा। राइट ऑप्शन होगा धौलपुर शाहीन। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस आखेट निषेध क्षेत्र में प्रवास पक्षी कुर्जा आते हैं? सौरसेन, कोटसर और कनक सागर और गुडा बिश्नोई। राइट ऑप्शन होगा सौरसेन। ए ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा कंजर्वेशन रिजर्व कौन सा है? बासियाल, रोंगटू, सुंधा माता, शाकंभरी माता। राइट ऑप्शन होगा शाकंभरी माता। डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अभ्यारण्य में अलेक्जेंड्रिया पैराकिट जीव पाया जाता है? रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य, गजनेर अभ्यारण्य, मुकुंदरा हिल्स अभ्यारण्य, सीता माता अभ्यारण्य। राइट ऑप्शन होगा मुकुंदरा हिल्स अभ्यारण्य। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से स्व स्थानीय संरक्षण क्षेत्र नहीं है। राष्ट्रीय उद्यान, जंतुआलय, बाघ परियोजना, रामसर साइट। राइट ऑप्शन होगा जंतुआलय। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, राजस्थान में पहली गैसीयकरण लिग्नाइट तकनीकी पर आधारित तापीय ऊर्जा परियोजना कौन सी है? Guda thermal power project, Suratgarh super thermal power project, Giral power project और Chhabra super thermal power project. Right option होगा Giral thermal power project. C option को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, राजस्थान में मैंगनीज के भंडार कौन सी चट्टान में पाए जाते हैं? धारवाड़ क्रम की चट्टानें, विंध्यन क्रम चट्टानें, क्रेटिशियर कालीन चट्टानें और टर्सरी कालीन चट्टानें। राइट ऑप्शन होगा धारवाड़ क्रम की चट्टानें। ए ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, राजस्थान में सर्वाधिक किस आणविक खनिज के भंडार हैं? यूरेनियम, थोरियम, बेरिलियम और लिथियम। राइट ऑप्शन होगा बेरिलियम। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से रासायनिक उर्वरक खनिज नहीं है। सेलेनाइट, रॉक फास्फेट, पाइराइट और बेरासाइट। राइट ऑप्शन होगा बेरासाइट। डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस युग की चट्टानों में कोयले के भंडार पाए जाते हैं? पूर्वकालीन, प्राथमिक, द्वितीय युग, तृतीय युग और चतुर्थ युग। राइट ऑप्शन होगा तृतीय युग। डी सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, फोहन क्षेत्र का संबंध किस क्षेत्र से है? लोहा अयस्क खनन क्षेत्र, तांबा खनन क्षेत्र, सीमा जस्ता खनन क्षेत्र, स्वर्ण खनन क्षेत्र। राइट ऑप्शन होगा तांबा खनन क्षेत्र। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा युग सुमेलित नहीं है? ग्रेनाइट जालोर, पीला पत्थर ग्रेनाइट जैसलमेर, काला ग्रेनाइट भैंसलाना, पिंडूरी लाल ग्रेनाइट सिवाना। राइट ऑप्शन होगा लाल काला ग्रेनाइट भैंसलाना, यानी हम सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम निम्नलिखित में से राजस्थान में प्राकृतिक गैस उत्खनन का कार्य करने वाली कंपनी है? S R oil and energy, Focus energy, Cairns energy, वेक यानी वेक कंपनी। राइट ऑप्शन होगा फोकस एनर्जी। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, राजस्थान की पहली सौर ऊर्जा नीति की घोषणा कब की गई? 2011, 2014, 2012 और 2019। राइट ऑप्शन होगा 2012। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक जनसंख्या वाले जिले का सही युग्म है? जयपुर, भरतपुर, दौसा और अलवर, जैसलमेर, प्रतापगढ़, सिरोही, बूंदी, जयपुर, जोधपुर, अलवर, नागौर, जैसलमेर, बीकानेर, बाड़मेर और चूरू। राइट ऑप्शन होगा जयपुर, जोधपुर, अलवर और नागौर। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में 100 से कम जनघनत्व वाले जिले का सही युग्म है? जयपुर, भरतपुर, दौसा, जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर, जैसलमेर, बाड़मेर, जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर और बाड़मेर। राइट ऑप्शन होगा जैसलमेर, बीकानेर और बाड़मेर। डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में महिला तथा पुरुष साक्षरता दर का अनुपात है छियासठ पॉइंट एक, उन्यासी पॉइंट सात, बावन पॉइंट एक, उन्यासी पॉइंट दो, उन्यासी पॉइंट सात, चौंसठ पॉइंट चार, उनासी पॉइंट दो और बावन पॉइंट एक। राइट ऑप्शन होगा बावन पॉइंट एक और उनासी पॉइंट दो। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति प्रतिशत वाले जिले का सही युग्म है। उदयपुर, बांसवाड़ा, बांसवाड़ा, डूंगरपुर, बीकानेर, नागौर और डूंगरपुर, प्रतापगढ़। राइट ऑप्शन होगा बांसवाड़ा, डूंगरपुर। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, जनगणना 2011 के अनुसार राजस्थान में न्यूनतम लिंगानुपात वाले जिले का सही युग्म है। धौलपुर, दौसा, डूंगरपुर और राजसमंद, धौलपुर, जैसलमेर, करौली और भरतपुर, धौलपुर, करौली, सवाई माधोपुर और भरतपुर, जैसलमेर, बीकानेर, बाड़मेर और चूरू। राइट ऑप्शन होगा धौलपुर, जैसलमेर, करौली और भरतपुर। बी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, राजस्थान में प्रथम जनगणना कब करवाई गई? अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ इक्यासी, उन्नीस सौ एक और उन्नीस सौ इकसठ। राइट ऑप्शन होगा उन्नीस सौ एक। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से जनगणना किस सूची का विषय है? समृद्धि सूची, राज्य सूची, संघ सूची और आरक्षित सूची। राइट ऑप्शन होगा संघ सूची। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। अगला प्रश्न है, जनगणना किसके द्वारा करवाई जाती है? राज्य सरकार द्वारा, केंद्र सरकार द्वारा, गृह मंत्रालय द्वारा, उच्च न्यायालय द्वारा। राइट ऑप्शन होगा गृह मंत्रालय द्वारा। सी ऑप्शन को लॉक करेंगे। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी दोस्तों। पसंद आई है तो हमारी वीडियो को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो पे अच्छे अच्छे कमेंट करें। ऐसे ही वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।